तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो से क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के चैप्टर का chapter wise subjective question start हो रहा है और आज के इस पहले वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का जो सबसे पहला चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है nazir ahmad ki kahani kuchh meri kuchh unki zabani, पहले चैप्टर का हम लोग ऑल सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। जी हाँ, आप लोगों के बुक में जितना भी चैप्टर वन से क्वेश्चन दिए गए हैं उन सारे क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एकदम डीपली बताने वाली हूँ। हर एक एक लाइन को पढ़कर मैं उसका मतलब बताऊंगी ताकि क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को समझ में आ जाए। और हालांकि अगर आप लोग चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं तो फिर हर एक क्वेश्चन का आंसर तो आप लोग खुद से ही आसानी से दे सकते हैं। और जो कुछ भी मतलब आप लोगों को आज के इस वीडियो में समझाया जाएगा, हर एक क्वेश्चन का आंसर जो मैं आप लोगों को बताऊंगी वो आसानी से समझ में आएगा। तो मेक श्योर कि आप लोग चैप्टर को कंप्लीट कर लिए हों। ऑल चैप्टर को पढ़ाया जा चुका है और क्लास ट्वेल्थ के उर्दू में टोटल चालीस चैप्टर है, चालीस का चालीस चैप्टर कंप्लीट कराया जा चुका है। तो अगर आप लोग चैप्टर को नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग ऑल चैप्टर को पढ़कर कंप्लीट ज़रूर कर लें ताकि क्वेश्चन आंसर करने में आसानी हो, मज़ा आए। ठीक है, तो जैसे ही मतलब डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला गया है प्लेलिस्ट का, क्लिक करेंगे तो प्रत्येक वीडियो क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का जितना भी चैप्टर है ऑल चैप्टर का वन बाई वन करके वीडियो मिल जाएगा आप लोगों को और वहाँ से आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहले चैप्टर के सभी क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट करते हैं। हालांकि मैं आप लोगों को पहले बोली थी कि एक ही वीडियो में ऑल चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट कराया जाएगा, लेकिन फिर मैं सोची कि नहीं, क्लास ट्वेल्थ के उर्दू में जितना भी चैप्टर है सभी चैप्टर का क्वेश्चन आंसर एक ही वीडियो में कंप्लीट कराना संभव तो है, लेकिन आप सभी स्टूडेंट के लिए उसे याद रखना काफ़ी मुश्किल। बूंद बूंद ले तालाब भरता है, आप लोग सुने होंगे, यानी कि तालाब को अचानक ढेर सारा पानी से भर दिया जाए तो तालाब तो भर जाएगा, लेकिन उसकी तरावट का क्या होगा? बाद में तरावट की वजह से तालाब के पानी का जो स्तर है वो घट जाएगा। लेकिन वही अगर बूंद बूंद भरा जाए, यानी कि तरावट को पूरा करते हुए भरा जाए, तो फिर तालाब का जो पानी का स्तर है वो बरकरार रहेगा। इन द सेम वे अगर मैं एक ही वीडियो में सभी चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट करा दूं तो एक ही वीडियो में कंप्लीट हो सकता है। एक ही वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के ऑल चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कराना संभव है, अपलोड भी वीडियो हो जाएगा। लेकिन आप सभी स्टूडेंट के लिए वो एक कंप्लीट वीडियो, उतना लंबा वीडियो देखना और एक ही वीडियो में वो जितने सारे क्वेश्चन आंसर मैं कराऊंगी उसे याद रखना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। आप लोग उग जाएंगे, आप ही लोगों के लिए नुकसान होगा। तो फिर ये बात सोचते हुए मैं सोची कि नहीं, मैं आप लोगों को चैप्टर वाइज ही कराती हूँ। आज के इस वीडियो में चैप्टर वन कंप्लीट होगा, इसी तरह से chapter two, chapter three, chapter wise आप लोगों को क्वेश्चन आंसर कराया जाएगा ताकि आप लोग उगेंगे नहीं, इंटरेस्ट बना रहेगा और हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर जो है ना आप लोग के माइंड में फिट होता चलेगा, आप लोग याद करते चलेंगे। तो आई होप आप लोगों को हमारी बातें समझ में आई होगी। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी हैं वहाँ पर शेयर कर दे, स्टेटस हो सके तो लगा दीजिएगा, जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। So now without any delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले शॉर्ट टाइप क्वेश्चन से, यानी कि मुख्तसर सवालात है ये, उसके साथ साथ आंसर लिखा हुआ है। देखिए सबसे पहला सवाल है कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होगा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी मौलवी साहब के घर तालीम हासिल करने के लिए जाते थे। तो बस यही बात जवाब में लिख दिया गया है कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी मौलवी nazir ahmad के यहाँ तालीम हासिल करने के लिए जाते थे। और इसको थोड़ा बड़ा करने के लिए और आगे लंबा लिख दिया गया है कि चूँकि उस ज़माने में मदारिस और कॉलेज का आजकल की तरह बाज़ाब्ता इंतज़ाम नहीं था, और अगर था भी तो आजकल की तरह आम नहीं था। दूसरी बात यह है, दूसरी बात यह कि उस ज़माने में यह रिवायत थी कि अमूमन तलबा उस्ताद के घर पर खुसूसी तौर पर तालीम हासिल करने के लिए जाते थे। ठीक है, दूसरी बात क्या है, दूसरी बात ये थी उस ज़माने में कि उस ज़माने में ये एक तरह से रिवायत थी कि जितने भी तलबा थे यानी कि स्टूडेंट, वो टीचर के यहाँ तालीम हासिल करने के लिए जाया करते थे। तो इस वजह से जो है ना फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी मौलवी साहब के घर तालीम हासिल करने के लिए जाते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक पढ़ाने के दौरान, किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक को पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई। मियाँ रज़ा को आप लोग जानते हैं, उनके कॉलेज का एक दोस्त रहता है मियाँ रज़ा, तो उसकी छुट्टी कैसे हो जाती है, मौलवी साहब अपने ट्यूशन से कैसे बाहर निकाल देते हैं, यही आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि अरबी ज़ुबान के मशहूर शायर के कलाम को पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई। हुआ यूँ कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मियाँ रज़ा भी डिप्टी nazir ahmad साहब के घर पढ़ने के लिए जाया करते थे। मियाँ रज़ा भी क्या करते थे, डिप्टी nazir ahmad के घर यानी कि मौलवी साहब के यहाँ पढ़ने के लिए जाया करते थे मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के साथ। एक दिन दीवान मुतनब्बी पढ़ रहे थे, यानी कि मियाँ रज़ा क्या कर रहे थे, दीवान मुतनब्बी पढ़ रहे थे। अशार में एराब ना होने की वजह से मियाँ रज़ा अशार को गलत पढ़ दिए, यानी कि अशार में जो शेर थे उसमें ज़बर ज़ेर पेश यानी कि एराब नहीं था, जिसके वजह से मियाँ रज़ा जो थे वो अशार को गलत पढ़ दिए, यानी कि शेर को गलत तरीके से पढ़ दिए।
उसी पर मौलवी nazir ahmad चिराग पा हो गए, यानी कि बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए और मियाँ रज़ा को दर्स से खारिज कर दिया, यानी कि अपने ट्यूशन से बाहर निकाल दिया, ठीक है ना। मौलवी साहब थोड़े गुस्सैल थे, लेकिन बाहर से कठोर टाइप के दिखते थे, अंदर से बहुत ही नरम थे। और यहाँ पर जो है ना मियाँ रज़ा बहुत ही ज़्यादा गलती कर देते हैं मुतनब्बी के शेर को पढ़ने के दौरान, मतलब एराब की तो गलती होती है, शेर को नस्र की तरह पढ़ देते हैं, इस वजह से मौलवी साहब बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं और मियाँ रज़ा को अपने ट्यूशन से बाहर निकाल देते हैं। तीसरा सवाल है कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे। जवाब में लिखा गया है कि फ़रहतुल्लाह बेग, फ़रहतुल्लाह बेग की सर्फ़ व नहव तो कमज़ोर थी ही, जिसकी वजह से nazir ahmad जो है, nazir ahmad के यहाँ तदरीस के दौरान वह शेर ख्वानी में एराब की गलतियाँ बहुत किया करते थे। वैसे भी नज़्म पढ़ने में फ़रहतुल्लाह बेग को बहुत दुश्वारी होती थी। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे, यानी कि शेर पढ़ने के दौरान जो है ना फ़रहतुल्लाह बेग यानी कि जो राइटर हैं वो किस तरह की गलतियाँ किया करते थे। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि शेर ख्वानी के दौरान यानी कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर पढ़ने के दौरान एराब की गलतियाँ बहुत ज़्यादा किया करते थे, यानी कि ज़बर ज़ेर पेश में ये थोड़ा कंफ्यूज हो जाते थे, ज़बर को ज़ेर ज़ेर के पेश पढ़ देते थे, एराब की गलती करते थे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि मियाँदानी शेर पढ़ने में कैसी गलती करते थे। अब फ़रहतुल्लाह बेग के ही दोस्त रहते हैं मियाँदानी, एकदम जिगरी दोस्त। तो अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि मियाँदानी शेर पढ़ने में कैसी गलतियाँ किया करते थे। तो जवाब में लिखा है कि मियाँदानी शेर ख्वानी में एराब की गलती तो नहीं करते थे, लेकिन शेर को कुछ इस अंदाज़ में पढ़ते थे कि सुनने वाले को लगता था कि मियाँदानी शेर के बजाय नस्र पढ़ रहे हैं। हालत यह थी कि पढ़ने के दौरान सकता तो क्या झटका भी पड़ जाते थे, जिसकी वजह से मौलवी nazir ahmad जो हैं मियाँदानी से कुफ्त रहा करते थे। यानी कि यहाँ पर बताया गया है कि मियाँदानी जो फ़रहतुल्लाह बेग के जिगरी दोस्त थे वो शेर पढ़ने के दौरान जो है ना एराब की गलती तो नहीं करते थे, यानी कि ज़बर ज़ेर पेश इनका ठीक था, लेकिन शेर को शेर की तरह पढ़ना चाहिए ना, लेकिन ये शेर को शेर के अंदाज़ में ना पढ़कर नस्र की तरह पढ़ देते थे, जिस तरह कहानी पढ़ा जाता है उस तरह पढ़ दिया करते थे। इसी वजह से जो है ना मौलवी साहब मियाँदानी को डांटा करते थे। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है पाँच नंबर प्रश्न कि मौलवी साहब के पढ़ाने का क्या तरीका था। जवाब में लिखा गया है कि मौलवी साहब को पढ़ाने का तरीका यह था कि वह पहले बच्चों से ही किताब की इबारत को पढ़वाते और सुनते थे। अगर बच्चे सही सही पढ़ देते तो ठीक, वरना अपनी तुलून मिजाजी के वजह से या तुलून तुलून मिजाजी के वजह से या तो ऐसे गलत इबारत पढ़ने वाले तलबा को दर्स से निकाल देते थे या फिर डांट कर समझाते थे, फिर इबादत फिर इबारत दुरुस्त होने के बाद ही इबारत की तशरीह पढ़ाते थे। यानी कि यहाँ पर बताया गया है कि मौलवी साहब को पढ़ाने का तरीका ये था कि सबसे पहले वो बच्चों से ही किताब पढ़वाते थे और सुनते थे। अगर बच्चा सही सही पढ़ दिया तो ठीक है, वरना मौलवी साहब तुलून मिजाजी के थे तो अपनी तुलून मिजाजी के वजह से या तो वो गलत इबारत पढ़ने वाले बच्चे को अपने ट्यूशन से बाहर निकाल देते थे या फिर डांट कर समझाते थे। और जब तक उनकी इबारत दुरुस्त नहीं हो जाती थी, जब तक वो सही तरीके से पढ़ना नहीं सीख जाते थे, तब तक जो है ना वो उससे पढ़वाते रहते थे और दुरुस्त होने के बाद ही इबारत की तशरीह पढ़ाते थे, यानी कि उस इबारत की तशरीह बताया करते थे, मानी बताया करते थे। ठीक है, तो ये हो गया इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, अब क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात से। ठीक है, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है ये और साथ में आंसर भी लिखा हुआ है। और इसी वजह से मैं आप लोगों को जो जवाब में लिखा गया है इसके प्रत्येक लाइन को पढ़कर मतलब समझा दे रही हूँ ताकि किसी भी तरह का डाउट आप लोग के माइंड में ना बचे। हालांकि ये जो जवाब लिखा गया है इसको छोड़कर आप लोग अपने हिसाब से भी आंसर लिख सकते हैं शब्दों को सजाकर, लेकिन यहाँ पर आंसर क्वेश्चन आंसर इसी वजह से तो मैं करा रही हूँ ताकि आप लोग सीख सकें कि हाँ सवाल का जवाब किस अंदाज़ में लिखना है, किस तरह से लफ्ज़ों को सजा कर लिखना है। और बस इसी वजह से मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन आंसर करा रही हूँ और प्रत्येक लाइन को पढ़कर समझा भी दे रही हूँ कि हाँ इस लाइन का क्या मतलब हुआ। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला सवाल क्या है कि मौलवी साहब अपने शागिर्दों से क्यों गुस्सा हो गए थे, मौलवी साहब जो थे वो अपने स्टूडेंट से क्यों गुस्सा हो गए थे। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि मौलवी साहब अपने शागिर्दों से इसलिए गुस्सा होते थे कि वह दर्स के दौरान शागिर्दों से पहले किताब की इबारत पढ़वा कर सुनते थे। अगर तलबा इबारत गलत पढ़ देते या कहीं एराब की गलती कर देते थे तो मौलवी nazir ahmad साहब इबारत गलत पढ़ने को नाकाबिल मुआफ़ी जुर्म करार दिया करते थे। मतलून मिजाज थे, यानी कि तलून मिजाज थे ही, ऊपर से तलबा का गलत इबारत पढ़ना जले पर नमक का काम करता था। ठीक है ना, किसी तालिब इल्म की गलत इबारत पढ़ने पर या अरबी इबारत में गलत एराब लगाने पर वह इस कदर चिराग पा होते थे कि कभी-कभी तलबा को दर्स से निकाल दिया करते थे। मतलब ये बहुत तुलून मिजाज के आदमी थे। ठीक है, थोड़ी सी भी गलती होती थी शेर को नसर की तरह या फिर ज़बर ज़ेर पेश में गलती हो जाती थी तो मौलवी साहब जो है ना बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते थे और ट्यूशन से बाहर निकाल दिया करते थे। आगे देखिए क्या लिखा गया है कि मौलवी nazir ahmad साहब के मौलवी nazir ahmad साहब के एक शागिर्द मियाँ दानी का किस्सा है कि उन्होंने दीवान मुतनब्बी पढ़ने के दौरान मुतनब्बी के अशार को कुछ इस तरह पढ़ा कि गोया शेर नहीं नस्र पढ़ रहे हैं। यानी कि एक किस्सा यहाँ पर बताया गया है। एक बार की बात है कि मौलवी nazir ahmad साहब यानी कि मौलवी साहब जो हैं उनके यहाँ मियाँदानी गए थे पढ़ाई करने के लिए, पढ़ने के लिए, तालीम हासिल करने के लिए गए थे। तो मुतनब्बी के अशार को पढ़ रहे थे मियाँदानी और मुतनब्बी के अशार को कुछ इस तरह से पढ़े कि गोया शेर नहीं नस्र पढ़ रहे हो, यानी कि शेर को शेर की तरह नहीं पढ़ रहे थे, ऐसा लग रहा था कि वो कहानी पढ़ रहे हैं उस तरह। तो मौलवी साहब एक दो अशार तक तो खामोशी से सुनते रहे, लेकिन तीसरे शेर में भी जब मियाँ दानी ने वही गलती दोहराई तो मौलवी nazir ahmad के गुस्सा की इंतहा ना रही। वह मियाँ दानी पर इस कदर नाराज़ हुए कि उसको दर्स से निकाल कर ही दम लिया। फिर जब गुस्सा ठंडा हुआ तो दूसरे दिन उसे दर्स में शामिल किया। यानी कि मौलवी साहब तो पूरा गुस्सा हो गए क्योंकि मियाँ दानी जो है ना वो बहुत ज़्यादा गलती कर दिए थे, शेर को नस्र की तरह पढ़ दिए थे। तो एक दो इशार तो मौलवी साहब सुने, लेकिन तीसरे इशार में यानी कि तीसरे शेर में जो है ना मियाँ दानी फिर से वही गलती दोहराया तो मौलवी साहब की जो गुस्से की हद थी वो जो है ना उनके गुस्से की इंतहा ना रही। उसके बाद से क्या हुआ, मौलवी साहब मियाँ दानी को अपने ट्यूशन से बाहर निकाल दिए और जब गुस्सा ठंडा हुआ तो दूसरे दिन फिर से अपने ट्यूशन में शामिल कर लिए। ठीक है, एक दूसरे शागिर्द मियाँ रज़ा का भी यही अंजाम हुआ, यानी कि दूसरा जो शागिर्द था स्टूडेंट जिसका नाम था मियाँ रज़ा, उसके साथ भी यही अंजाम हुआ। हुआ ये कि दीवान मुतनब्बी ही पढ़ रहे थे मियाँ रज़ा, और मियाँ रज़ा जो है मियाँ दानी वाले दर्स में ही जब मियाँ दानी ने अरबी शेर को गलत पढ़ दिया तो मियाँ रज़ा को इबारत पढ़ने का हुक्म हुआ। यानी कि मियाँ दानी जो शेर पढ़ रहे थे, मुतनब्बी की शेर पढ़ रहे थे, उसी में वो गलती कर दिए तो फिर मियाँ दानी से लेकर मौलवी साहब मियाँ रज़ा को दे दिए, ठीक है, कि लो भाई तुम अब पढ़ो। तो मौसूफ़ ने शेर को मियाँ दानी से तवील नस्र बना दिया, मतलब कि मौलवी साहब को भला ताब कहाँ थी, उन्होंने फ़ौरन मियाँ रज़ा को सलाह दिया कि तुम मेरा मशवरा कबूल करो और कल से मेरे यहाँ आना बंद करो। यानी कि ये जो गलती करने का सिलसिला है ये जारी रहा। पहले तो मियाँ दानी गलती किए, उसके बाद से मियाँ दानी से किताब को लेकर जब मियाँ रज़ा को मौलवी साहब दिए पढ़ने के लिए कि लो भाई अब तुम पढ़ो, तो मियाँ रज़ा तो मियाँ दानी से भी बहुत ज़्यादा गलती कर दिए, शेर की को नस्र की तरफ इतना ख़तरनाक अंदाज़ में पढ़े कि मौलवी साहब का गुस्सा और भी ज़्यादा जो है ना एक से एक डिग्री से ऊपर चला गया। तो मौलवी साहब क्या किए, मियाँ रज़ा जो थे उनको एकदम प्यार से आराम से बोले, सलाह देते हुए बोले कि तुम मेरा एक मशवरा कबूल करो, कल मेरे यहाँ पढ़ने, कल से मेरे यहाँ पढ़ने मत आना, यानी कि मेरे यहाँ आना बंद कर दो। यह सुनकर मियाँ रज़ा जो है ना वो काफ़ी शर्मिंदा हो गया। तब मौलवी साहब ज़रा नरम पड़े और कहें कि तुमको हमेशा के लिए नहीं निकाल रहा हूँ, यानी कि मियाँ रज़ा से मौलवी साहब बोले कि मैं तुमको हमेशा के लिए नहीं निकाल रहा हूँ, बल्कि मेरा मशवरा यह है कि दस पंद्रह दिन शाम को काली जान उस्ताद के दर्स में शामिल हो जाओ। यानी कि वो बोल रहे हैं कि दस पंद्रह दिन जो है ना तुम काली जान के यहाँ पढ़ने के लिए जाओ ताकि नस्र और नज़्म के दरमियान फ़र्क को समझ सको और शेर से कुछ मुनासबत हो जाए। यानी कि तुम काली जान के यहाँ कुछ दिन दस पंद्रह दिन जो है ना जाकर वहाँ पर तालीम हासिल करो ताकि तुम्हें नज़्म और नस्र में फ़र्क समझ में आ जाए, वरना तुम जिस तरह यहाँ शेर पढ़ते हुए पढ़ते हो वह गोया शार के गले पर छुरी फेरने के मुतरादिफ है। इस तरह मियाँ रज़ा बहुत शर्मिंदा हुए और मौलवी साहब के यहाँ जाना ही छोड़ दिए, ठीक है। उसके बाद से क्या हुआ, आगे लिखा गया है कि मुख्तसर यह है कि मौलवी साहब बच्चों को पढ़ाने में बहुत सख्ती किया करते थे। जब तालिब इल्म उनकी सख्ती को झेल जाता था, यानी कि जो तालिब इल्म उनकी सख्ती को झेल जाता था तो मौलवी साहब के यहाँ से कुंदन बनकर निकलता था। यानी कि मौलवी साहब थे सख्त मिजाज के, लेकिन जो तालिब इल्म, जो स्टूडेंट उनकी इस सख्त मिजाजी को, उनकी सख्ती को झेल जाता था ना, वो मौलवी साहब के यहाँ से कुंदन बनकर निकलता था। दरअसल तदरीस के दौरान सख्ती करना मौलवी साहब की शख्सियत का ज़ाहरी पहलू था, वरना हकीकत यह है कि वो अंदर से बिल्कुल नरम मिजाज वाक़ हुए थे। ज़ाहिरी सख्ती भी तदरीस के मामले में उनके अखलास का मज़हर था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या सीखा। तो फ़रहतुल्लाह बेग जो है वो अपने उस्ताद यानी कि टीचर से क्या क्या सीखे, यही आप लोगों को बताना है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद डिप्टी nazir ahmad से बहुत कुछ सीखा और उनसे बहुत मुतासर भी हुए। पढ़ने के दौरान फ़रहतुल्लाह बेग nazir ahmad की शख्सियत को करीब से देखा और बचश्म खुद मुशाहदा भी किया और शख्सियत के हर पहलू का मुआयना भी किया। फ़रहतुल्लाह बेग के उस्ताद डिप्टी nazir ahmad से गैर मामूली तौर पर मुतासर होने का ज़िंदा सबूत यह है कि उन्होंने अपने उस्ताद का एक ख़ाका लिख डाला और उर्दू नस्र में ख़ाका निगारी की एक मज़बूत रिवायत कायम की। उसके बाद से ही उर्दू में सिन्फ़ ख़ाका निगारी के बहुत से कदरदां पैदा हो गए। तो फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना, अपने उस्ताद से बहुत ज़्यादा बहुत कुछ सीखे और बहुत ज़्यादा मुतासिर थे, जिसका ज़िंदा सबूत हमें देखने को मिलता है डिप्टी nazir ahmad ki kahani, यानी कि nazir ahmad ki kahani kuchh meri kuchh unki zabani, ये खाका को पढ़कर, यानी कि फ़रहतुल्लाह बेग अपने उस्ताद पर ही खाका लिख दिए। तो इससे बड़ा सबूत और क्या चाहिए कि फ़रहतुल्लाह बेग अपने उस्ताद से कितने मोटिवेटेड थे कि वो अपने उस्ताद पर ही खाका लिख दिए। आगे बढ़ते हैं, फ़रहतुल्लाह बेग का शुमार डिप्टी nazir ahmad के चहीते शागिर्दों में होता है। ज़ेर निसाब खाका nazir ahmad ki kahani में मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने वही कुछ बयान किया है जो उन्होंने nazir ahmad से तालीम हासिल करने के दौरान सीखा और समझा, और उन अहवाल को भी उन्होंने तफसील से बयान किया है कि किस तरह फ़रहतुल्लाह बेग nazir ahmad के घर जाकर तालीम हासिल करते थे। इबारत पढ़ने के दौरान उनसे एराब की भी गलती होती थी। अरबी के सर्फ़ व नहव में भी वह कमज़ोर थे। नस्र को तो वह समझ लेते थे, लेकिन नज़्म को समझने में उन्हें परेशानी होती थी। nazir ahmad उन्हें बार बार समझाते थे और समझाकर परेशान हो जाते थे और अपने इफ्ताद तबा की वजह से नाराज़ भी हो जाते थे और नाराज़गी की हालत में ही फ़रहतुल्लाह बेग को तालीम देने से इनकार कर देते थे। लेकिन फ़रहतुल्लाह बेग भी धुन के पक्के थे। nazir ahmad के डांटने डपटने के बावजूद टस से मस नहीं होते थे और इस बात पर डटे रहते थे कि जब पढ़ेंगे तो nazir ahmad से ही पढ़ेंगे। अब फ़रहतुल्लाह बेग के इस ज़िद को दुनिया चाहे बेहयाई कहे या उसे इल्म का बेइंतहा शौक़ करार दिया जाए या जो भी चाहे कहे, लेकिन जिसके दिल में ता जिसके दिल में तालीम हासिल करने का शौक़ होगा वो अपने उस्ताद के लाख डांटने पर भी उसके कुर्बत और सोहबत से दूर नहीं जाएगा। उस्ताद की बुरी और भली दोनों बातों को सुनेगा और समझेगा और उस्ताद की नसीहत को सर आँखों पर रखते हुए गौर से सुनेगा। ठीक है, तो ये सारी बात लिखी गई है कि जो जिनके अंदर, जिस स्टूडेंट के अंदर पढ़ने का शौक़ होता है वो अपने उस्ताद यानी कि टीचर की भली बुरी दोनों तरह की बातों को सुनता है। ये नहीं कि टीचर के एक बार डांटने से धीरे से पतली गली से निकल जाओ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक कि तदरीस के दौरान एक मरहला ऐसा भी आया कि nazir ahmad ने फ़रहतुल्लाह बेग को सराहना कहा कि मतन तुम लोगों को नहीं पढ़ाऊँगा, निकल जाओ यहाँ से। यानी कि यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है टाइपिंग में। एक बार की बात है कि nazir ahmad जो है ना फ़रहतुल्लाह बेग को डायरेक्ट बोल दिए कि तुम लोग यहाँ से निकल जाओ, मैं अब तुम लोगों को नहीं पढ़ाऊँगा। लेकिन शागिर्द भी ऐसा ढीठ के जवाब दिया कि जब तक कोई मुझे धक्के दे कर नहीं निकालेगा मैं जाने वाला नहीं हूँ, और अगर गए भी तो फिर फ़ौरन वापस आ जाएंगे। आखिर nazir ahmad भी मजबूर होकर नरम पड़ गए और तबीयत की नासाजी का बहाना करके रुखसत कर दिया और कल आने को कहा। यह दरअसल फ़रहतुल्लाह बेग के हुसूल इल्म से बेइंतहा शौक़ का मज़हर था जिसमें वह सद फ़ीसद कामयाब रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है कि फ़रहतुल्लाह बेग की खाका निगारी के बारे में लिखिए। फ़रहतुल्लाह बेग की खाका निगारी के बारे में बताना है, उनकी खाका निगारी कैसी है, कैसे वो खाका लिखते हैं, उनके खाका में क्या क्या खसूसियत है यानी कि विशेषताएं हैं, ये आप लोगों को बताना है। तो जवाब में लिखा गया है कि उर्दू के नसरी अदब पर गौर करने से पता चलता है कि नाविल, अफसाने, तज़किरे और दास्तानों के शिकम से ही खाका निगारी की पैदाइश हुई है। मज़कूरा नसरी असनाफ़ में किरदार निगारी के मरहले में अक्सर व बेशतर किरदारों का खाका पेश करने की रिवायत रही है। उन्हें मकामात में खाका निगारी की इब्तदाई शक्लें दस्तयाब हुई जिसे अदबा ने आगे चलकर एक आज़ाद सिन्फ़ के तौर पर फ़रोग़ दिया। अब नावलों और अफसानों के साथ साथ अलग से भी एक दाफर तादाद में खाके दस्तयाब हैं। उर्दू में ख़ुतूत ग़ालिब और आब हयात में मुख्तलिफ़ शख्सियात के ताल्लुक़ से ऐसे नसर ऐसे नसर ऐसे नसर पारे मिलते हैं जिन्हें खाकों के सिलसिले में इब्तदाई तहरीर तसव्वुर करना चाहिए। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद डिप्टी nazir ahmad का खाका डॉक्टर nazir ahmad ki kahani kuchh meri kuchh unki zabani के उन्वान से लिखा, जिसे खाका निगारी की तारीख़ में शाहकार तसव्वुर किया जाता है। एक बाज़ाब्ता नसरी सिन्फ़ की हैसियत से फ़रहतुल्लाह बेग कि इस खाका को उर्दू खाका निगारी की तारीख़ में पहला खाका अगर तस्लीम किया जाए तो बेजा ना होगा। उन्होंने nazir ahmad का खाका लिखकर गोया उर्दू में खाका निगारी की बुनियाद डाल दी। आज खाकों को नसरी अदब की एक दिलकश सिन्फ़ में शुमार किया जाता है। यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना अपने उस्ताद के ऊपर ये जो खाका लिखा, ये खाका लिख कर जो है ना ये काफ़ी मशहूर हुए और एक तरह से खाका निगारी की रिवायत डाल दी। यानी कि सबसे पहला खाका इन्होंने लिखा और सबसे पहले खाका निगार बने। उसका फ़न गज़ल और अफ़साने के फ़न से बहुत मुशाबहत रखता है। खाका ना सीरत निगारी है ना सवाना उमरी, यह दरअसल किसी दिल आवेज़ शख्सियत की एक धुंधली सी तस्वीर है। इसमें ना उनकी ज़िंदगी के अहम वाक़यात की गुंजाइश है, ना ख़ास ख़ास तारीख़ों की और ना ही ज़्यादा तफसील की। खाका निगार ने किसी शख्स में कुछ काबिल ज़िक्र खुसूसियात देखी हो और वह उन्हें दिलचस्प और दिलकश अंदाज़ में बयान कर दे तो यही खाका है। फ़रहतुल्लाह बेग nazir ahmad के शागिर्द थे। इस खाके में फ़रहतुल्लाह बेग ने nazir ahmad से तालीम हासिल करने के अहवाल बयान किए हैं कि किस तरह फ़रहतुल्लाह बेग nazir ahmad के घर जाकर तालीम हासिल किया करते थे। फ़रहतुल्लाह बेग ने यूँ तो बहुत से मज़ाहिया मज़ामीन लिखे हैं, अदबा और शुअरा के हालात कलमबंद किए हैं, शायरी भी की, लेकिन उनकी शोहरत का असल दार व मदार उनके बेमिसाल खाके डॉक्टर nazir ahmad ki kahani kuchh meri kuchh unki zabani पर मुनहसर है। इस खाके को पहली मरतबा अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद के रिसाला उर्दू ने शुमार जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में शाये किया। यह खाका न सिर्फ यह कि फ़रहतुल्लाह बेग का बल्कि उर्दू के बेहतरीन खाकों में शुमार किया जाता है। दिल्ली का एक यादगार मुशायरा और फूलों वालों की शेर भी उनकी यादगार मज़ाहिया तहरीरें हैं। फ़रहतुल्लाह बेग के मज़ामीन का मजमुआ यानी कि जो किताब है मज़ामीन फ़रहत के उन्वान से सात जिल्दों में शाये हो चुका है। तो ये सारी बात थी। आगे भी लिखा गया है कि मुख्तसर यह है कि यानी कि शॉर्ट में बताया गया है कि खाकों में बेक वक्त खुद नविश्त सवाना निगारी, इंशाइया और अफसानों के साथ साथ मजमून का अज्जा भी अज्जा शामिल होते हैं। खाका निगार का कमाल यह है कि इन तमाम असनाफ़ के दायरा कार को समझते हुए अपने खाकों के लिए हुदूद मुतय्यन करें और बेहतरीन खाका वही तसव्वुर किया जाएगा जिसमें सवाना चश्म दीद वाक़यात, शख्सियत के दिलचस्प पहलू, साहब खाका के असल कद्र व कीमत का तय्युन हो। अगर खाका निगार इन तमाम हिस्सों में तवाज़ुन कायम नहीं कर सकता है तो उसकी कामयाबी पर सवालिया निशान लग जाएगा। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के खाकों में मज़कूरा बाला तवाज़ुन बहुत हद तक पाया जाता है। इस लिहाज से फ़रहतुल्लाह बेग को एक कामयाब खाका निगार कहा जा सकता है। यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो गया तीसरा क्वेश्चन। चौथा सवाल है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की रोशनी में सवालों के जवाब दें। यहाँ पर जो है ना इक़्तिबास यानी कि एक छोटा सा टुकड़ा दे दिया गया है, अंश दे दिया गया है कि जब तक कोई धक्के देकर ना निकालेगा उस वक्त तक हम जाते नहीं हैं, और अगर जाएंगे तो अभी फिर वापस आ जाएंगे।
तो ये इकतबास है, यानी कि अंश छोटा सा टुकड़ा दे दिया गया है इस चैप्टर का और यहाँ से इस इकतबास से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहला सवाल पूछा गया है कि यह कौल किसका है, तो जवाब में लिख देना है कि यह कौल मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का है, यानी कि ये किसने कहा है कि जब तक कोई धक्के देकर नहीं निकालेगा उस वक्त तक हम नहीं जाते, लेकिन अगर हम लोग जाएंगे भी तो अभी वापस आ जाएंगे, यानी कि जब तक कोई हमें धक्के देकर बाहर नहीं निकालेगा वह उस वक्त तक हम लोग नहीं जाएंगे, और अगर जाएंगे भी तो फिर वापस आ जाएंगे। ये मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग बोले रहते हैं, ये उन्हीं का कौल रहता है। तो ये आंसर में लिख देना है। दूसरा सवाल पूछा गया है कि इस कौल में धक्के देने की बात क्यों कही गई है, तो जवाब में लिखा गया है कि इस कौल में धक्के देने की बात इसलिए कही गई है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग डिप्टी nazir ahmad के चहीते शागिर्द थे। वह जानते थे कि उस्ताद का गुस्सा मसनूई है, वह सिर्फ इल्म की शौक़ को आज़माने के लिए तालिब इल्मों के जानने के लिए कहते थे। दूसरी बात यह है कि वह nazir ahmad के सामने ढीठ भी हो गए थे इस वजह से। अब यहाँ पर पांचवा सवाल है कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की रोशनी में सवालों के जवाब दीजिए, यानी कि ये फिर से यहाँ पर इक़्तिबास दे दिया गया है और इस इक़्तिबास को पढ़कर ये सवालों का जवाब देना है आप लोगों को। इक़्तिबास है कि खुदा महफूज रखे तुम जैसे शागिर्द भी किसी के ना होंगे, शागिर्द क्या हुए उस्ताद के उस्ताद हो गए। अच्छा भाई मैं हारा मैं हारा, अच्छा खुदा के लिए किताब उठा लाओ और सबक पढ़कर मेरा पंड छोड़ो। तो यहाँ पर इस इक़्तिबास से तीन क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और भी आगे क्वेश्चन होगा, चार क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहला सवाल पूछा गया है कि यह कौल किसका है, यानी कि ये किसने कहा है, तो यह कौल डिप्टी nazir ahmad का है, यानी कि मौलवी साहब का है। दूसरा सवाल है कि यह बात किससे कही गई है, तो यह बात मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग से कही गई है। इस कौल में किससे छुटकारा पाने की बात कही गई है, तो ये जो कौल है इस कौल में मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग से छुटकारा पाने की बात कही गई है। और लास्ट क्वेश्चन है कि इस कौल में कौन किसका उस्ताद हो जाता है, तो ये जो कौल है इस कौल में मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग nazir ahmad के उस्ताद बन जाते हैं। तो फाइनली यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर वन का सारा सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गया। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अब मुझे पता है कि आप लोग हमसे क्या सवाल करेंगे। आप लोग हमसे यही सवाल करेंगे कि मैम सब्जेक्टिव क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गया, लेकिन ऑब्जेक्टिव का क्या होगा, ठीक है, क्या ऑब्जेक्टिव कंप्लीट नहीं कराएंगी? तो मेरा जवाब है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप लोग ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कंप्लीट कराया जाएगा, लेकिन लाइव क्लास के माध्यम से। जी हाँ, लाइव क्लास में मैं आप लोग को क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कराऊंगी। लाइव क्वेश्चन पूछा जाएगा आप सभी लोगों से, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, और उसके बाद से आप लोग लाइव आंसर बताएंगे। आप सभी लोगों के आंसर को मैं खुद देख पाऊंगी, लाइव आप सभी लोगों से बातें हो पाएंगी, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ी बात है। तो इसी वजह से मैं सोची कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन अपलोडेड वीडियो के माध्यम से करा दिया जा रहा है और जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो लाइव क्लास के माध्यम से कराया जाएगा, ठीक है। तो क्या आप सभी लोग एक्साइटेड हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने के लिए? तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बता दीजिएगा कि हाँ मैम हम लोग एकदम रेडी हैं, we are ready for live class, ठीक है।
तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बता देना है, ठीक है। और आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है, जो कुछ भी आप लोगों को समझाया गया है, समझ में आया है, तो बस लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है। कमेंट बॉक्स में लिख कर भी बता दीजिएगा कि हाँ आज का क्लास हमें समझ में आया है। और उसके बाद से चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो मैं आप लोगों को बार बार कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।